नमस्कार दोस्तों, apna Gaon Apna Samachar में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे किसान और आदिवासी विद्रोह और एवं उसके उद्भव का विकास। दोस्तों, माना यह जाता है कि अंग्रेजों को आने से पूर्व भारत में मुगल शासक और उन, उनके अधिकारियों के खिलाफ भी विद्रोह हुआ करते थे, लेकिन सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान शासक वर्ग के खिलाफ अनेक किसान विद्रोह हुए। राज्य द्वारा अधिक भू राजस्व का निर्धारण हुआ। राजस्व वसूल करने वाले अधिकारियों को भ्रष्ट आचरण करके, कड़ा व्यवहार करके अधिक कुछ कारणों से फलस्वरूप किसान को विद्रोह हुआ करते। पर इसके बावजूद भी भारत में उपनिवेशक शासन कामयाब होने के बाद भी कुछ नीति अपनाई गई थी। भारतीय किसान और आदिवासियों काफ़ी विनाशकारी स्तर पर उनका प्रभाव पड़ा और इसका उल्लेख इस प्रकार की ईस्ट इंडिया कंपनी और उनके मुलजिम के फायदे के लिए अंग्रेजों ने भारतीय अर्थव्यवस्था को नष्ट किया। लेकिन कुछ समय के बाद अंग्रेज भू राजस्व को बंदोबस्त नए कारों का भारी बोझ किसानों को अपनी जमीन निकालना और आदिवासी पर भूमि पर कब्जा करना, राजस्व वसूल करने वाले बिचौलियों को काश्तकार और महाजनों के उदय से ग्रामीण समाज का शोषण तेजी से बढ़ना और मजबूत होने लगा। लेकिन आदिवासी क्षेत्रों में ब्रिटिश राजस्व प्रशासन का वर्चस्व और फलस्वरूप खेतों और जंगलों पर भी आदिवासियों का अधिकार बहुत अच्छी तरीके से दमन रहा। लेकिन किसान और आदिवासी समाज पर विनाशकारी का प्रभाव पड़ा। लेकिन कंपनी और उसके एजेंट किसानों के अधिवेश उत्पादन को हड़प लेते थे। करों बोझ काफ़ी बढ़ गया, लेकिन सबने मिला जुला कर किसानों को पूरी तरह से राजस्व को वसूल करने को बिचौलिया अधिकारियों को, व्यापारियों और महाजनों को चुंगला में फंसा दिया। लेकिन भूमि पर दबाव बढ़ाकर सरकार ने ऐसी भू राजस्व और कृषि नीति अपनाई थी, इसके कभी भारतीय कृषि का विकास संभव ही नहीं था। एक तरफ से ब्रिटिश आर्थिक नीतियों के कारण खेती पर बहुत बड़ा दबाव डाला, लेकिन भारतीय कृषि विनाश के कामगार खड़ी हो गई। वहीं दूसरी अंग्रेज सरकार ने किसान असंतोष को नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन अंग्रेजों ने कानून और न्यायालय भी किसानों के हक में नहीं थे। ये सरकार उनके सहयोगी मतलब भूमिधर व्यापारियों और महाजन का पक्ष लेते थे। कुछ समय के बाद शोषण तंग आकर न्याय से निराश होकर अपनी रक्षा करने के लिए किसानों ने विद्रोह का झंडा खड़ा कर दिया। लेकिन आदिवासी लोगों का अंशतोष के कारण भी किसान का अंशतोष बहुत अलग नहीं थी, पर उनके अधिक उग्र होने वाले कारण यह कि उनकी स्वतंत्र राजनीतिक सत्ता में ही बारह शक्ति का छिन्न भिन्न कर दिया। जब अंग्रेजी शासन को सौ वर्ष पूरा होने के बाद पहले ही किसान और आदिवासी का इकट्ठा होता था, जन विद्रोह के रूप में फूट पड़ा। यह भारत और विभिन्न हिस्सों में अलग अलग संभव पाना मुश्किल हो गया। इन विद्रोह के तत्कालीन प्रभाव के कारण अलग अलग पर कुछ मिलाकर औपचारिक शोषण के खिलाफ विद्रोह था। तो दोस्तों, यह किसान और आदिवासी के विद्रोह के बारे में बताया गया। यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर करें। Apna Gaon Apna Samachar.